मेरे इधानों बांधों, भाईनों और बैनों, और कॉल साब का आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, जो आपने मुझे यहाँ पर चन्द मेरे टाप से गुफ्ट गुफ्ट करने के लिए समय दिया है, सबसे पहले मैं अपनी शद्धानजली अर्थिक करना चाहूंगी, बांगर परवार को, जिनके पुरुन साथ की जो आज मेरे अमुरुद सर्विस यहाँ पर है, बेटे जी ने हमको बहुत एक खुवी से, बहुत अच्छी तरह से समझाया, कि यह जो मा और पिताजी का, हमारे वालिदान लोगों का, जो एक कर्ज हम पे होता है, किस तरह से हमने अपने जीवन में उसको उतारने की पुरी कोशिश करनी चाहिए, और मैं इसके बाद जो आपके सामने रखने चाहती हूँ, मैं उस कर्ज की बात करना चाहती हूँ, कुछ चंद लम्हों के लिए, कि जो एक सामाजी कर्ज हम पर होता है, हम जिस समाज के नुमाइंदे हैं, उस समाज को आगे बढ़ाने के लिए, जिन महापुर्खों ने, जिन लोगों ने अपना सारा जीवन बरिदान किया होता है, और जिन्हों ने उस विवस्था से हम निकालने की पुरी कोशिश की होती है, जिस विवस्था से हम लोग सामाजिक विवस्था से हमारा आर्थिक दमन, हमारा सोशन दमन, हमारा सामाजिक और शेक्षनिक दमन हुआ होता है बुद्धा ने अपने समय पर इस पूरे दमनकारी विवस्था से हम पूरना समाज को निकालने की 85 की उमर, 87 की उमर तक उन्होंने लगातार एक जगह से दुसरे जगह चल कर एक organization जिसको की भिकुक संग कहा जाता है उसको प्रस्थापित करके एक ऐसी समाज में वस्था प्रस्थापित करने की कोशिश की जिसको की उन्होंने बहुजन समाज का नाम दिया बहुजन हिताय, बहुजन सुखाय की विचाधारा के अंतरगप बहुजन समाज का निर्मान उन दुखों को जहां तब की पंचशील का माध्यम से हमको हमारे परिवार के उपपर आने वाले दुखों को निफ्टारा करने के लिए मार्ग दिखाया हमको एक इंसान से अति उप्तम इंसान बनने का मार्ग दिखाया और निर्बाना तक पहुशने का मार्ग दिखाया उसी तरह सामाजिक तरह से अगर आप पुरी तरह से निम्न स्थिती पर हो तो उस सामाजिक स्थिती से किस तरह से लड़ना चाहिए जिस तरह से एक शरीर में संखार उपन होते हैं और उनसे मारा को मारने के लिए जिस तरह से वो खुद लड़े थे तो समाजिक स्थिती में ऐसी भी गुस्था के खिलाफ बगावत करने के लिए कौन से कौन से चीजों की जुरुत है और उससे किस तरह से मुक्थ हुआ सकता है यह तरीका भी बुद्धा ने बहुत हुए उसको हमारी बुरी सीजी से उसमें से निकाल से कि दो चीजे मैं आपके सामने रख कर मैं अपना यहां पर वक्तेव्य खतम करना चाहती हूं और मैं हमारे भाई लोग जो मेरे ख्याल से अलग-अलग organizations में होंगे उन्हें रिष्टदार भारत में अलग-अलग organizations में होंगे अलग-अलग political parties के साथ affiliated होंगे अलग-अलग तरीके से अपने आपको identify करते होंगे चाहे किसी विशेश जाती के रूप में चाहे किसी विशेश religion लेकिन आज हम लोग यहां पर बॉध्ध होने के नातिज़ और बुद्धिजम के जो tenants है उसको एक प्रतिक्ष रूप में अपने जीवन में लागू करने के यहां पर इखटा होते रहते हैं तो इस परिप्ष में जव हम लोग पाते हैं कि बहुत धर्मा ने जिस तरह से हमको उसमें से निकाला आज हमारे बांदभा, हमारे भाई लोग आजपनह उसी सिथी में वापस जाते हुए नजर आते हैं जहां पर डॉक्टर आमिट्कर ने जिनके की गुरू जुनोंने की अपना गुरू जोतिराफुले को माना कभीर जी को माना एसी दोगों के जो नुमाइंदे हैं वह लोग भी सारे के सारे ये पूरा का पूरा समाज एक बहुत ही जादा अंदेरी खाई में जाता हुआ नजर आ रहा है इनका शैक्षनिक जमन हो रहा है इनको शिक्षा से जहां पर जिन वज़े से भारत में बगावत नहीं हो पाई थी वो शिक्षा के अधिकार आप से छीनने के वज़े से हो सका था और शिक्षा का अधिकर आपको मिलने के बाद आप और हम इस दरजे पर पहुंचे हैं कि हम अपना और खुद का और अपमारे परिवार का कल्यान कर सके, चंद रुपे हमारे पास आ सके, जिन रुपे के वज़र से हम अपना दरजा जिन्दगी का बढ़ा सकते हैं, वह एक वैचारिक स्थर पर आप दमनकारी ववस्था और दमनकारी लोगों को खिलाप उर्खड़े हो सकते हैं, वैसी विचार करने की शक्ति आप से दूर की गई हुई थी, तो साथियों, आज जो सामाजी करांती बुद्धा की हुई थी, आज हम देखते हैं कि उसी तरह भा गई हम दिखाया था कि उनके वक्त तो जाती ववस्था थी नहीं, वर्ण ववस्था थी, लेकिन वर्ण ववस्था में विगटित लोगों को इखटा करके कलास बनाने की कोशिश बुद्धाने की थी, मतलब अलग अलग गुटों में बटे हुए लोगों को का कलास इसमें इखटा करना, कलास इसमें इखटा करके ही उनको स्टकल उनसे करवाना और वस्थापिक ववस्था जो की ब्राह्मनवार्दी ववस्था थी, उसके खिलाब खड़ा करने की प्रत्न बुद्धाने किया था, बाबा साहब ने भी वही किया, लेकिन आज हम लो इसके सामने बहुत बड़ा एक रोडा आया हुआ है और वहां की जाती विवस्ता या कास विवस्ता जिसको की क्लास में बदला जाने के लिए बहुत जादा दिकते हो रही है। जब तक भहुजन हमारा समाज है लेकिन भहुजन करके वो समाज बनेगा नहीं। मतलब भहुजन करके भहुजनों का मतलब नुमरिकल में हैं लेकिन अपने आप को भहुजन वो समझता है नहीं। और यह सारका सरा समाज अलग-अलग आइडेंटिटीज में पुरा बिखरा हुआ होने के वज़े से यह पूरी तरह से एक समाज बनकर आ नहीं पा रहा है। और जब तक भहनी आएगा ना उसकी राजनिती उस तरह से चल पाएगी ना उसका शैक्षनिक अधिकार उनको मिल पाएंगे ना समाजीक अधिकार उनको मिल पाएंगे। तो यह जो गतिविधी है कि कास्ट रक्चर को तोड़के जिस तरह से बाबा साब में अनिलेशन अफ कास्ट में हमको बताया है। हमारे बहुत सारे यंग बच्चे हैं, हमारी महिला हैं, हमारी खवातीन हैं, जिन्होंने अनिलेशन अफ कास्ट जो डॉक्टर रांबेट करका हैं, हम लोग आते हैं यहां पर और हम लोग उनको पूछते हैं, हम लोग नमन करते हैं, लेकिन उनका हमने साहित यहां पर लाइबरी में हैं, लेकिन मेरी ख्याद से हो सकता है कि आप लोग ने उसको खाते होंगे। और यह जो भारत है। जो कि दो कम महाफुर्थों में रूप में हमारे सामने आता है। तो बैचारिक स्थर पर हम समज़ करसी है। साथे है लावे रोडा जो हमारे सामने के अलावा और आक रूडा है, कि हमारे जो बहुजन समाज के लोग जो है दिनकों के बहुजन समाज का पहा जाता है बुद्धा ने अडिन्टिफाइट किया है हमको यह हमारी खुद की अडिन्टिटी नहीं है यह कोई political party में इसको नहीं सामने लाया है तो बुद्धा को अगर हम लोग मालते हैं तो अलग-अलग इसमें बटे हुए हमारे ही भाई हमारे ही भाईों मैंसे हम बौद बने लोगों ने अपनी जंजीरे तोड़ी और वो बौद बने कुछ लोग जो जंजीरों में जकड़े हुए हैं उनको भी रिहा करना हमारा दाइत्वा है हमारा रिस्पॉंसिबिलिटी है कुछ लोग ऐसे हैं जो हमारे बहुत बना होकर अलग-अलग रिलिजिन में गए हैं लेकिन वो उनके धर्म भी इकुरिटी बेस्ट है या जिनकी समानता की अस्तर पर बसे हुए है और जो गैर बराबरी के धर्मे फसे हुए है उनको भी उनमें से रिहा करना यह भी हमारा काम है तो हमारे विचार उन तक ले जाना अलग-अलग लोगों में भायचारा बढ़ाना अगर तो जो धर्म गैर बराबरी और समानता और धायचारा नहीं पढ़ाता है अगर हम उनको नहीं निकालते अगर हम अपने ही लोगों के विश में काम करते हैं और अपना यह उत्तरदाईत नहीं बनाते तो उनकी संख्या अगर बढ़ी रहेगी तो उत्तना ही जितना खत्राब्ताईते पहले पैदा हुआ था आज की कारीश में हमारे लोगों के लिए पैदा होता रहेगा हमारा धर्म खत्रे में रहेगा बहुत धर्म खत्रे में रहेगा अन्या सारे धर्म जो समानता में विश्वास रखते हैं भायचारे में विश्वास रखते हैं, महिला और पूरिशों की समानता में विश्वास रखते हैं, वो सारे के सारे भामों को खत्रा रहेगा. और इसलिए ये हमारे उपर बहुत बड़ी जमवाली है कि मॉडर्न टाइम्स में जहां पर की हमारे पास एजुकेशन है, जहांकि हमारे पास पैसा है कुछ हत्तर, जहांकि हमारे पास मॉडर्न वैल्यूज है, बुद्धा का धम है, बुद्धा की सीख है, बाबा साहब का है जो तिराव पुले का है, पेरिया नमा समी का है और हमारे असंगे मापुर्थ हैं और पड़े लिखे लोग intellectual class ये जो हम लोग वैठे हुए हैं बावा साथ में आपको वालूम हुगा पहा था कि intellectual class ने डॉन नेसेसरी बीदा ruling class मतलब intellectual जो लोग होते हैं पड़े लिखे लोग होते हैं हो सबता है कि वो ruling party में ना हो या ruling ना करते हो लेकिन intellectual class is a influential class और यहाँ class अगर अपने कर्टूतों से, अपने विचारों से, अपने अक्शन से और अपने लोगों को ऐसे दमनकारी करने में उनके रास्ते बताने में अगर अपना वो काम नहीं कर रहा है तो अपने responsibilities से बगावत कर रहा है और यह class इतना inflammation होता है कि बाकी जितने भी masses होते हैं जो पड़े लिखे लोग नहीं हैं वह इनको emulate करते हैं या इनको imitate करते हैं तो अगर हमारा समाज अगर देरावाद में है अगर हमारा समाज अगर superstitions में फसा हुआ है अगर हमारा समाज पैसे को जादा महतो देता है ना कि विचारों को और education को अगर हमारा समाज पंजाब में drugs में involved है, alcohol में involved है अगर हमारा समाज ऐसे political parties में involved है जिनसे की खरिदा जा सकता, तो इसके लिए, we are responsible, हमारी जिम्रवारी है, we have been lacking somewhere, हम लोग कही न कही कम पढ़ रहे हैं, और बहुत बड़ी मात्रा में कम पढ़ रहे हैं, तो साथियों, मैं यहां से, मुल्यवासी संग को यहां पर मैं अभी खाली में, पिछवे दस दिनों में, United States of America में, हम लोग ने, जो organizational work है, हमारे सभी बहुजनपूर्ण, संपूर्ण मुल्यवासी बहुजन समाजिश के लोगों को एक दूसरे के बीश में डायलोग एस्टाबिश करना, भायचारा बढ़ाना, उनकी बीश में की गलत हैंगया दूर करना, एक दूसरों के लिए स्ट्रगल करना, जिस वक्त में, अगर तो महाबोजी टेंपल पर अगर हमला होता है, और उस वक्त अगर हमारे क्रिशन भाई हमारे साथ में होते हैं, या जो लोग अपने आपको हिंदू अडेंटिफाई करके रखे हुए हैं, लेकिन वाकई में शूद्र और अतिशूद्र हैं, अगर वो खड़े हो जाते हैं, तब फिर इस भायचारा के नाते में, अगर वो हमारे साथ होते हैं, तो कोई हमारे धर्म को खटरा नहीं पहुँचा सकता, एक तो इस तरह हैं, लेकिन वो तब तो खड़े होंगे, जब उनको बुद्ध धर्म की महत्ता समझेगी, जब उनको उनको इतिहास समझेगा, अगर उनको उनका इतिहास बताया जाएगा, अगर उनको विचारों का बीज उनकी दिमाग में वहा जाएगा, अगर आपके आपसी वैमने से को, या जो की भरा जाता है इंडिया के मीडिया से और अलग-अलग तरीके से, अगर ये चाजम, अगर ये differentiation और contradiction बढ़ता रहेगा, तो फिर किसी भी तरह से हमारे लोग, हमारे असाथ कभी नहीं दे पाएंगे, और अगर हम minority बनके रहे गए, तो उस देश में जो लॉक्तरांबेट करने कहा है, बाबा साब ने कहा था कि मेरे देश का यह प्रशन है मेरे सामने है, कि एक का conscious और determined minority is creating conditions to keep the majority divided, तो यह जो अहम गुद्धा बाबा साब के सामने आया था, और यही अहम गुद्धा बुद्धा के सामने भी आया था, बुद्धा के सामने चारवर्ण थे, बाबा साब के सामने छेहजार जातियां थी, तो साथियों जब तक यह इस तरह का काम जो डायलोग अस्टाबिश करने का, मूलनेवासी भाजन समाज का निर्मान करने का, जब तक हम नहीं करें गए, इस तरह से भाइचारा नहीं बढ़ाएंगे, तब तब ना हम लोगों को बचाया जागा, ना हमारे धन को बचाया जा सकता है, ना बाबा साब की विचारों को बचाया जा सकता है, कि दॉक्तर अमिर्कुर ने आपको याद होगा काया है कि इस नाट ओल्ली पॉसिबल तो किल अमान बट इस अगर उसका प्रचार और प्रचार नहीं किया जाएगा अगर उसको थाही मायनों में नहीं समझाया जाएगा अगर हमारा intellectual development उस तरह से नहीं किया जाएगा हमारा आज की देश में ये इस्तिती है कि intellectual development तो बहुत दूर की बात है literal education से भी हमारे लोगों को महूं रखा जा रहा है और एक बहुत ही सूनय जिस साजिश के अंतरगत एक बहुत ही सूनय जिस प्लानिंग के अंतरगत हमारे इधर का जो right wing fascist ideology के लोग है उनकी political parties, उनके लोग, उनकी organizations बहुत जादा तरिके से उसमें successful हो रहे हैं इस त्वक्त जैसे ही Hinduization और Sanctritization बढ़ता जाएगा Hinduization और Sanctritization का कोई दूसरा नाम नहीं है यह एक ideology का नाम है जिस रुको की इब्रहामनिक लाडियोलोजी से माना जाता है हम लोग हमारी कोशिश होना चाहिए ना हम त्योहारों के रूप में, ना देरवाद के रूप में ना सिर्फ अंधेली भक्ती के रूप में ना किसी भी रूप में हमने ऐसे ideology और ऐसे विचारों का कभी साथ देना चाहिए और उसके लिए यह जरूरी है कि हमारे लोगों को अगर इसमें से निकालना है तो हमारे educated लोगों को घर से बहार निकल के काम करना परेगा गुधा विश्वर्षावास की वक्त में घर में रहा करते थे भाकी वक्त में उनोंने चरव के भख विख वे मनतेजी जानते हैं उन्होंँ वह फौलो भी करते हैं लेकिन हमारे लोग हम लोग अगर सबस्तित को जाता है तो हम लोग भी उपासत के रूप में, वी आर अल्मोस्त लेक 25 परेटी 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 और वी शुट बी डूइंग अलग अलग कारण ढूंते हैं, घर से बहार न जाने का, हम लोग अपनी महिलाओं को भी नहीं जाने देते, खुद भी नहीं जाते, और पुरे की पुरी तरह से ब्राह्मनवाद को बहुत भी नाम नहीं लेते, मगर ब्राह्मनवाद को हमारे सर पर, अगर कोई ढो रहा है, तो आज का मुलिवासी बहुदिन समाज ही ढो रहा है, हम लोग इसमें से इन चीज़ों को जानेंगे और अपने आपको रहा करेंगे, ऐसी मैं आशा रखती हूँ, और मुलिवासी संग के तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई देती हूँ, और मैं यह आपको पताना चाहती हूँ, कि हमारे प्रैत्न को बहुत ज़्यादा शफा मिली हूई है, जहां जहां पर भी बहुत भाईयों में और क्रिश्टन भाईयों में, जहां जहां भी बहुत भाईयों में, पंजावी भाईयों में, सिक भाईयों में, जहां पर भी जगड़े और इस तरह के राइट्स लगाने की कोशिश की है, चाहे वो एंटी हो, चाहे भादराबाद हो, चाहे गया हो, बिहार हो, वहां पर इस तरह के का काम जो है, बहुत काम आया है, और इस तरह की की कोशिश होते रहेंगी, तभी ही ना हमारा धर्म मतलब अगर हमारी population आज मेरे ख्लाइब से वन करोड को क्रॉस नहीं की है वन परसेंट पूरी तरह से नहीं है बुद्धिस पॉपुलेशन इंडिया अगर हम इस्टन कंट्रीज को मानेंगे तो हो सकती है जादा है लेकिन भारत जो जननी है बुद्धिसम की उनकी पॉपुलेशन बहुत ही कम है अगर बुद्धिस लोगों भारत को बुद्ध में करना है तो इसका मतलब 120 करोड नहीं 120 तो 100 करोड लोगों को बुद्ध अगर तो उनकी दिमाग में जो गेर बुद्ध ककच्रा है वो तो पहले निकांगा होगा अगर जब पर कोहनी निकालेंगे क्योंकि वो कोई न कोई चीज को तो मान रहे हैं और जो दिमाग भरा हुआ है अगर उसमें अगर हम भरते रहेंगे तो तो फुल इसके उपर डालने वा चाहे वो कितना दी अच्छा हो क्योंकि दिमाग में उनके जो है वो उसी को धर्म और उसी को धर्म और उसी को सब कुछ मानते हैं और ये प्रक्रिया रॉक्टरांबेकर ने तीस साल तक चलाई तभी वो पांच लाख लोगों को इखटा कर सके हैं अगर तो हमको आप मानिय करना है तो करी लोग तो यहीं पर इढ़ा हो जाएंगे कि भाई ये तो हमारे बसका काम नहीं है तो साथियों यह जो चुनोतियां है ये चुनोति है जो मानवता में विश्रास रखते हैं ये चुनोति उनके लिए है जिनको समानता इस दुनिया में लाना है ये चुनोति स जिनको की बहुत के मार्क से लगाव इतना हैं की वो दुनिया को बदल सकते हैं. Engaged Buddhism, there were never people who were totally idle. They have always been engaged. And they have always sought to engage other people along with them. तो इतना मैं कहकर आपसे रदा लेती हूं और आपका बहुत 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 देती हूं. जै भीम, जै बुद्र, जै मुन्रा से. जै बहुत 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 शुक्रिया अपा. इसना दॉक्टर मनिशा भंगर जी और अपड़े अच्छी बचार होना ने पेश्क्रिते हैं. तो मैं थे मैंने मैंतां सोचा है इपंजाबी थे बुनन के लेकर मैं पता लगा कि वो शायर है. मैं बड़ा अच्छी तरीक दिनारा पूंदस्या है कि मैं उना दा इस बुद्ध भ्याबच वेलकम करना है थाने बाद. क्योंकि जिस बचार का रहूं लेके बूर नुबास्ती जो चले ने अगर इसे तरह काम काते रहें तो देन दूर में जहादो बदलाव जुरूर ले आओंगे. तो इस वरी मैं होना दो बहुती तनपास करना है. तो मैं हुन चोटी जी पीट है साथे पास. तो अगर मिलिशा जी, डॉक्टर मिलिशा जी आपके सभी कात करने के तो थैंक्यू दाटर. तो नाल दिनाल आपने आने बादे परोग्राम छेज संबर आने वाला है. और खासका के छेज संबर को आपांगे.